Navi Mumbai पुलिस को बड़ी कामयाबी हाथ लगी है, जहां गुजरात के एक व्यापारी को करोड़ों का चूना लगाने वाले तीन में से एक आरोपी को सीबीडी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। दरअसल दीपावली से पहले पीड़ित व्यापारी को अपने सभी कर्मचारियों को बोनस देना था, इसलिए उसने आरोपियों से पुराने नोटों के बदले नए नोट मांगे थे, जिसके बाद आरोपियों ने उसे तीन प्रतिशत के दर से पुराने नोटों के बदले नए नोट देने का वादा किया था। लेकिन इस दौरान आरोपी पीड़ित व्यक्ति से करीब तीन करोड़ रुपए लेकर भाग गए, जिसके बाद पीड़ित ने सीबीडी बेलापुर पुलिस स्टेशन में मामला दर्ज करवाया। वहीं मामला दर्ज होने के बाद पुलिस आरोपियों की तलाश में जुट गई है, जिसके बाद पुलिस ने अब तक आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है और जबकि अन्य आरोपियों की तलाश जारी है।